Friends, welcome back my YouTube channel Akhilesh Kothari study plus workout पर। सो फ्रेंड्स, पिछली वीडियोस में हमने फंजाई वाला जो पोर्शन अपना था वो क्लियर कर लिया है। अब हम बात करेंगे फर्स्ट पेपर में ही हमारे पास माइक्रोबायोलॉजी है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो स्टार्ट होने से पहले अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो आइए फ्रेंड्स, अब सीधे स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चंस। तो पहला प्रश्न, माइक्रोबायोलॉजी के जनक कहे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कहे जाते हैं एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक। और फ्रेंड्स, जो एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक हैं ये बैक्टीरियोलॉजी और प्रोटोजोलॉजी के भी फादर माने जाते हैं। अगला प्रश्न, वायरस की खोज किसने की? तो वायरस की खोज फ्रेंड्स दमित्री इवानोवस्की ने की थी टीएमवी में। टीएमवी यानी टोबैको मोजेक वायरस के रूप में उन्होंने खोज की थी। अगला प्रश्न, वास्तविक बैक्टीरिया का समूह है। तो ये फ्रेंड्स you bacteria, जिसमें ट्रू बैक्टीरिया पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण की क्षमता वाले माइक्रोब्स हैं। तो ये फ्रेंड्स नील हरित शैवाल यानी ब्लू ग्रीन एल्गी में फोटोसिंथेसिस की कैपेसिटी पाई जाती है। अगला प्रश्न, पंच जगत प्रणाली की पद्धति किसने प्रस्तुत की? तो फ्रेंड्स जन जनरल क्वेश्चन है और I hope आपको भी इसका आंसर पता होगा, आर एच विटेकर। अगला प्रश्न, प्रोकैरियोटिक जीवों को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो फ्रेंड्स जो प्रोकैरियोटिक यानी प्रिमिटिव टाइप के जीव हैं उन्हें मोनेरा में रखा गया है। अगला प्रश्न, वास्तविक प्रोकैरियोटिक कहलाते हैं। तो ये फ्रेंड्स बैक्टीरिया को ही ट्रू प्रोकैरियोटिक कहा जाता है। अगला प्रश्न, बैक्टीरिया जो फलनकाय बनाते हैं कहलाते हैं, यानी फ्रूट बॉडी बनाने वाले बैक्टीरिया को मिक्सोबैक्टीरिया कहा जाता है। अगला प्रश्न, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का वर्ग है। तो ये फ्रेंड्स एक्टिनोमाइसिटीज। अगला प्रश्न, बेसिलाई बैक्टीरिया की खोज किसने की? तो ये फ्रेंड्स रॉबर्ट कोच ने। अगला प्रश्न, फाइकोबिलिन प्रोटीन्स मिलती है, ये मिलती है फ्रेंड्स साइनोबैक्टीरिया से। अगला प्रश्न, एल्जिनिक एसिड किससे प्राप्त होता है? तो ये फ्रेंड्स भूरे शैवालों से प्राप्त होता है। यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, भूरे शैवाल। अगला प्रश्न, तंतुवत कवकों को कहा जाता है। तो उन्हें कहते हैं फ्रेंड्स मोल्ड। अगला प्रश्न, ईस्ट क्या है? तो फ्रेंड्स ईस्ट क्या है? फंजाई है।
अगला प्रश्न, कॉनिडिया के रूप में जनन का उत्पन्न करने वाले मोनेरा सदस्य। तो ये फ्रेंड्स एक्टिनोमाइसिटीज। अगला प्रश्न, मोनेरा जगत के सदस्यों का केंद्रक होता है। तो फ्रेंड्स अनिश्चित होता है, यानी मोनेरा जगत के जितने भी सदस्य हैं सब में जो केंद्रक होगा वो अनिश्चित प्रकार का होगा। नॉस्टॉक होते हैं तो फ्रेंड्स ये होते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी। रिकेटसियाई किस वर्ग से सदस्य हैं? तो फ्रेंड्स बैक्टीरिया के सदस्य हैं रिकेटसियाई। अगला प्रश्न, अंगूर के गुच्छे समान स्पेरिकल कोकाई को कहते हैं। तो इसे फ्रेंड्स स्टेफाइलोकोकाई कहा जाता है। अगला प्रश्न, बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया होते हैं। तो फ्रेंड्स ये प्रोकैरियोट्स होते हैं। अगला प्रश्न, वायराइड जो पौधों को संक्रमित करते हैं किससे बने होते हैं? तो फ्रेंड्स ये अनावृत वृत्ताकार डीएनए से बने होते हैं। फ्रेंड्स अब हम अपने अगले टॉपिक आइसोलेशन के बारे में बात करेंगे बैक्टीरिया का। तो फ्रेंड्स आप क्वेश्चन के पैटर्न्स देख रहे होंगे, मैंने टॉपिक वाइज प्रत्येक टॉपिक पे short question बनाने की कोशिश की है। तो फ्रेंड्स इससे आपको डीप नॉलेज तो मिलेगा ही और साथ ही साथ ऑप्शनल क्वेश्चंस में आपको इससे ज़रूर मदद मिलेगी। सो फ्रेंड्स, जिस माध्यम में विशिष्ट प्रकार के बैक्टीरिया का संवर्धन किया जाता है कहलाता है। तो फ्रेंड्स उसे कहते हैं बैक्टीरियोलॉजिकल मीडिया। अगला प्रश्न, लिक्विड कल्चर मीडिया को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स लिक्विड कल्चर मीडिया को ब्रोथ्स कहा जाता है। अगला प्रश्न, कल्चर मीडिया कितने प्रकार के होते हैं? फ्रेंड्स ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो नेचुरल केमिकल कल्चर मीडिया होगा और दूसरा सिंथेटिक केमिकल कल्चर मीडिया होगा। तो friends natural chemical culture media में वही सभी प्राकृतिक चीज़ें आती हैं जो नेचुरली जिनमें हम microorganism का कल्चर कर सकते हैं, जैसे कि दूध हो गया, मांस का टुकड़ा हो गया, ईटीसी, और इनका कोई केमिकल कंपोजिशन हमें एग्जैक्ट पता नहीं होता। लेकिन जो सिंथेटिक केमिकल कल्चर मीडिया हैं वो हमारे द्वारा डिस्क्राइब, डिस्क्राइब किए गए हैं, डिस्कवर किए गए हैं और इनका केमिकल कंपोजिशन हमें पता होता है और निश्चित केमिकल कंपोजिशन होता है। अगला प्रश्न, मेसोफिल्स बैक्टीरिया की अधिकतम वृद्धि के लिए तापह्रास होता है। तो फ्रेंड्स ये 22 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस तक होता है। अगला प्रश्न, थर्मोफिल्स बैक्टीरिया की अधिकतम वृद्धि के लिए तापह्रास होता है। तो फ्रेंड्स 45 डिग्री सेल्सियस से 60 डिग्री सेल्सियस तक होता है। तो फ्रेंड्स अधिकतम वृद्धि से तात्पर्य है कि ये टेम्परेचर इन बैक्टीरिया के गुणन के लिए, इनकी संख्या में वृद्धि करने के लिए ये टेम्परेचर बहुत अनुकूलित होता है। यह अधिकतम वृद्धि का मतलब यहाँ पे। अगला प्रश्न, स्टेनोथर्मोफिल्स बैक्टीरिया की अधिकतम वृद्धि के लिए ताप ह्रास होता है। तो फ्रेंड्स ये above than sixty percent sixty degree Celsius यानी सिक्सटी डिग्री सेल्सियस से ऊपर का तापमान। जो बैक्टीरिया ऑक्सीजन की उपस्थिति में वृद्धि करते हैं कहलाते हैं वो फ्रेंड्स एरोबिक बैक्टीरिया कहलाते हैं, जिन जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन करते हैं। अगला प्रश्न, जो बैक्टीरिया ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में वृद्धि करते हैं वो कहलाते हैं फ्रेंड्स एनारोबिक बैक्टीरिया। अगला प्रश्न, जो बैक्टीरिया ऑक्सीजन की उपस्थिति तथा अनुपस्थिति दोनों में वृद्धि करते हैं कहलाते हैं, तो उन्हें कहते हैं फ्रेंड्स फैकल्टेटिव एनारोबिक बैक्टीरिया। अगला प्रश्न, जो बैक्टीरिया ऑक्सीजन की सूक्ष्म मात्रा में ही वृद्धि कर लेते हैं वो कहलाते हैं फ्रेंड्स, वो कहलाते हैं माइक्रो एरोफिलिक। अगला प्रश्न, सामान्य बैक्टीरिया की वृद्धि के लिए पीएच का परास होता है, तो फ्रेंड्स पीएच परास होता है पीएच फाइव टू पीएच eight तक। अगला प्रश्न, इंक्यूबेशन ओवन में बैक्टीरिया का कल्चर किस ताप पर किया जाता है? तो फ्रेंड्स इंक्यूबेशन ओवन में सैंतीस डिग्री सेल्सियस पर बैक्टीरिया का कल्चर किया जाता है। अगला प्रश्न, कल्चर के बाद वाइट कॉलोनी पैचेस के रूप में प्राप्त होता है, तो फ्रेंड्स ये राइजोपस प्राप्त होता है वाइट कॉलोनी पैचेस के रूप में। अगला प्रश्न, कल्चर के बाद green yellow and brown patches के रूप में प्राप्त होता है, तो ये फ्रेंड्स एस्परजिलस प्राप्त होता है। अगला प्रश्न, कल्चर के बाद ब्लूइश ग्रीन पैचेस के रूप में प्राप्त होता है, तो ये फ्रेंड्स पेनिसिलियम प्राप्त होता है। वायरस कल्टीवेशन के लिए प्रयोग किया जाता है, तो वायरस का कल्टीवेशन वैसे तो फ्रेंड्स बहुत ही टफ होता है और इसके कल्टीवेशन के लिए इंक्यूबेटेड फर्टाइल एग्स का प्रयोग किया जाता है। माइक्रोऑर्गेनिज्म के आइसोलेशन की विधियां हैं, तो फ्रेंड्स माइक्रोऑर्गेनिज्म के आइसोलेशन की विधियां हैं streak plate and spirit plate technique, दूसरी पोर प्लेट टेक्निक, तीसरी एनरिचमेंट कल्चर टेक्निक, चौथी सीरियल डाइल्यूशन टेक्निक और पांचवा सिंगल सेल आइसोलेशन टेक्निक। जो friends single cell isolation technique है यह बहुत ही उच्च कोटि की टेक्निक है और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होती है। तो फ्रेंड्स सिलेबस की अगली सीरीज़ में जो टॉपिक है वो है microbes in carbon and nitrogen cycle, तो थोड़ा सा इस पर भी बात कर लेंगे। तो फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड कंज्यूम करने वाला बैक्टीरिया है, तो ये फ्रेंड्स एस्चेरिचिया कोलाई है। अगला प्रश्न, कार्बन चक्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले बैक्टीरिया हैं फ्रेंड्स, तो हैं सॉइल बैक्टीरिया, और सॉइल बैक्टीरिया के अलावा फंजाई भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अगला प्रश्न, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले सहजीवी बैक्टीरिया अधिकांशतः पाए जाते हैं, तो फ्रेंड्स नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले अधिकांश बैक्टीरिया लेग्यूमिनेसी कुल के जड़ों, कुल के पौधों की जड़ों में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न, डीनाइट्रिफिकेशन करने वाला बैक्टीरिया है, तो ये फ्रेंड्स स्यूडोमोनास डीनाइट्रिफिकेंट। अगला प्रश्न, अमोनिया को ऑक्सीकृत नाइट्रेट में बदलने वाला बैक्टीरिया है, तो ये फ्रेंड्स नाइट्रोसोमोनास।
फ्रेंड्स, इन्हीं क्वेश्चंस के साथ हमारा जो microorganism और जो माइक्रोब्स इन नेचुरल साइकिल्स का पोर्शन है वो पूरा होता है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.